winterspecial pitha की रेसिपी की सीरीज़ में इससे पहले मैंने आप लोगों के साथ उड़ीसा की फेमस पीठा की रेसिपी शेयर की थी। तो आज मैं बनाने जाती हूँ बंगाल की फेमस पीठा यानी patishapta pitha की रेसिपी। तो चलिए शुरू करते हैं। Hi guys, welcome to my channel. तो चलिए शुरू करते हैं बनाना। तो इससे पहले मैंने यहाँ पर ले लिया है एक कप राइस फ्लावर और उसमें मैं डाल दिया हूँ हाफ कप मैदा और उसी कप से नापते हुए हम लोग यहाँ पर ले लेंगे वन फोर्थ कप सूजी और चुटकी भर नमक और इन सबको पहले अच्छे तरह से मिला लेंगे। फिर इसमें मैं डाल देती हूँ एक कप नोलेन गुड़। ये गुड़ को मैंने पानी के साथ मिलाकर पिघला लिया है, तो अभी ये मैं इसमें मिला दे देती हूँ। ये बंगाल में पाया जाता है, WINTER में पीठा बनाने के लिए बहुत ही यूज़ किया जाता है ये वाला गुड़, बहुत ही टेस्टी होता है खाने में। तो अभी मैं इसमें मिला दिया हूँ दूध और इसका एक बैटर तैयार करके रख लिया हमने यहाँ पर। तो बैटर को साइड में रखकर हम लोग यहाँ पर एक कढ़ाई में करीब 500 सौ एम एल दूध उबालने के लिए रख देंगे। तो दूध हमारा उबलने लगा है, तो अभी हम लोग उबालते हुए इसे गाढ़ा करेंगे। तो इसको ये जो दूध है वो थोड़ा सा जल्दी गाढ़ा हो जाए इसलिए हम लोग इसमें डाल दिया है एक पैकेट मिल्क पाउडर। इससे क्या होगा, दूध जल्दी गाढ़ा हो जाएगा। आप चाहे तो सिर्फ दूध से भी, मतलब लिक्विड दूध से भी ये बनाते हैं सकते हैं। तो दूध जब हमारा पूरा गाढ़ा हो चुका है तो अभी हम लोग इसमें डाल दिया हूँ जो नोलेन गुड़ है ना वो, और उसको भी हम लोग अच्छी तरह से मिला देती, मिला दिया है। तो देखिए हमारा जो स्टफिंग यानी क्रीम रेडी हो चुका है। तो अभी मैं दूसरी तरफ एक तवा को भी गरम कर लिया है और उसमें थोड़ा सा ऑयल ग्रीस कर दिया है। तो अभी जो बैटर हम लोग रेडी करके रखा था वो इसमें डाल देंगे। तो बैटर हमारा थोड़ा सा ऊपर से ड्राई ड्राई होने लगे तब हम लोग इसमें जो क्रीम तैयार करके रखा था यानी स्टफिंग वो इसमें डाल देंगे। और जैसे हम लोग रोल वगैरह फोल्ड करते हैं ना, वैसे ही ये वाला पीठा को हम लोग फोल्ड करेंगे अच्छे से क्रीम को कवर करते हुए। तो देखिए कितना अच्छे तरह से हमारा जो पीठा है वो ऊपर से आ, मतलब तवे से निकल रहा है, कहीं से भी ये नहीं चिपका है, यानी कि हमारा बैटर भी अच्छी तरह से तैयार हो चुका है। तो चलिए एक पीठा को हमने तैयार कर लिया है। इसी तरह से हम लोग सारे पीठा जो है वो तैयार कर लेंगे। वैसे ही हम लोग फोल्ड करते हुए सारे पीठा को तैयार करेंगे।
ये बहुत ही टेस्टी लगता है खाने में। WINTER में तो मतलब बंगाल में हर घर में ये वाला पीठा बनाया जाता है और बंगाल में तो WINTER में ये वाला एक पीठा का त्यौहार ही मनाया जाता है ये सब पीठा बनाते हुए। तो चलिए मेरा जो पीठा है वो सारे तैयार हो चुका है। तो देखिए कितना सुंदर सा पीठा हमारा तैयार हो चुका है। तो आप लोग भी घर पे बनाइए ये वाला पीठा की रेसिपी और एंजॉय करें। तो चलिए बना, आज वीडियो को अच्छे लगे तो लाइक एंड चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर कर दीजिएगा। Thank you.